चंदनक्यारी थाना पुलिस ने आईटी आई मोर में मवेशियों को लाद कर दो पिकप भेंच जबत के साथ पांच लोगों को गिरफतार कर जेल भी रहा चंदनक्यारी थाना पुलिस ने देर रात में गुप्त सूचना के अधार पर चंदनक्यारी आईटियाई मोर के पास वाहन चेकिंग लगाया जहां चेकिंग के दौरान दो पिकप वाहन बोकारों की तरफ से आ रहे थे एक वाहन में पांच भैस और पांच भैस के बच्चे जिसमें एक बच्चा मरा हुआ था दूसरे पिकप वाहन में तीन भैस दो गाय और एक भैस का बच्चा था पुलिस की पुछताच में उन लोगों के द्वारा कोई कागजात पर स्तूत नहीं किया गया उनके द्वारा बताया गया कि वे इन पस्वों को विहार के बिहिया के एवं आसपास से लेकर पश्चिम बंगाल ले जाना चाहता था पुलिस ने गाड़ी और पस्वों को जब्त कर थाना में सुरक्छार्ट लाया गया पस्वों को बहादर पूर नारायन पूर इस्थित गौसाला में जिम्मे नामा कर जमा कर दिया गया गाए एवं पांच वेक्तियों को चास जेल भेज दिया गया गौरब तलब है कि कुछ महीने से चंदन क्यारी के रास्ते से बंगाल मवेशियों को अवेद रूप से पार कराया जा रहा था लोगों का कहना है कि इनमें पुलिस एवं अस्थानिय लोगों की मिली भगत